वल्कम बैक जी और इस एपिसोड में मैं आपको फ्री में AI images generate करके और उसको upscale करके and then submit करवाना सिखाऊंगा कि किस तरी किसे आप Adobe Stock पर submit करवा सकते हैं ठीक है basic rules यही हैं कि आपने artwork generate करना है उसको उस scale तक ले जाना है जहां जो Adobe Stock images recommend करती जो resolution वो recommend करती है 4 megapixel तक कम से कम आपकी image होनी चाहिए ठीक है चाहिए आप photography वाली image यूज़ करें चाहिए आप AI images यूज़ कर रहे हैं ठीक है एक list देता हूँ toolify.ai website की तरफ से है link description में मजूद है आप देख सकते हैं यहां पर आपको बहुत सारे text to image generator मिल जाएंगे AI tools हैं और आप check कर सकते हैं इसमें जो भी free है आप खुद search कर सकते हैं और उनको आप use कर सकते हैं जो बहुत सारे लोग जो है वह obviously इस बात से परेशान होगे होंगे कि मैंने आपको यह जो लिस्ट दी है, आप इसको explore कर सकते हैं, there are 169 website so far, add होती रहती हैं इसी page के उपर, तो आप उन website को use करके देख सकते हैं, ठीक है, और देखें, जो free में आपको solat दे रहे, आप use कर सकते हैं, तो जो मैं आपको बताया है, जो premium website, जो playground.com है, यहाँ पर get started for free के उपर आपने click करना है, ठीक है, और यहाँ पर continue with Google के उपर click कर देना है, और जो भी आपकी Gmail की ID होगी, वो आपने लगा देना है, अपना email and password, मैं अपने account से login कर लेता हूँ, और यह login करने के बाद आपके पास इस तरह का interface आजएगा, यह देखें, यहाँ पर जो लोग पहले से generate कर चुके हैं, यह हमारे सामने वहां पर, यह मजूद है, ठीक है, यह देखें आपके सामने, बहुत अबदस किसम का artwork generated हुआ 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 है, and we have different options here, sci-fi, because यह वो categories है, आप देख सकते हैं, you can also search for any specific artwork, तो यहाँ पर आपको create का बटन दिख रहा है, इस arrow को पर click कर और आपने start कर देना है on a board, ठीक है, easy way to generate art, तो हम यहाँ पर click करेंगे, तो ऐसा interface आपके सामने आजएगा, यहाँ पर यह बंद कर देए, वो क्योंकि उन्होंने काया है, कि हमने version 2 release किया है, तो उसका introduction दे रहा था, and जैसे मैं आपको बताया था, कि यह जो free version वाले हैं, य ठीक है, यह अब जो इतनी भी चीज़ हैं यह आपने खुद try करनी, तो आपको एक ही command के उपर different results मिलना शुरू हो जाते हैं, ठीक है, यह यह आपके results जो है, हर model के उपर depend करता है, वो किस किसम का artwork generator करके दे रहे हैं, यहाँ पर यह quality and details आगी, कितनी आपको details चाहिए, जित आप number of images each time कितनी generate करना चाहरे हैं, जैसे आपके पास each day 500 images का quota है, तो आप एक time में 4-4 images भी generate कर सकते हैं, या एक image भी generate कर सकते हैं, चार अमूमन हर बंधर जो website वो 4 ही generate करके देती हैं, ठीक है, तो आप यहाँ पर चार कर लें, अगर करना चाहरे हैं, यहाँ पर filters हैं, अग इसका एक formula होता है कि आप upcoming events को target कर रहे होता हैं, सबसे पहली tip जो है, अगर आपने stock websites के उपर work करना है, तो sales लेने के लिए जो upcoming events हैं, जैसे फरवरी में हमारे पास Valentine's आने वाल है, ठीक है, तो आप उसको target कर सकते हैं, मजीद tips जो है, वो next episode में बताऊँगा, आप किस तरी generate के उपर click कर देते हैं, ठीक है, जैसे generate के उपर click करेंगे, आपके पास यह चार artwork generate होना शुरू हो जाएंगे, it will take some time, artwork obviously generate होने में तोड़ा time लेओं कि हम free engine यूज़ कर रहे हैं, free website यूज़ कर रहे हैं, तो time तो लगेगा, और अगर pro plan लेते हैं, तो इससे जदा fast generate हो जा डटे रहना, तो यह आपके सामने उसने चार artwork generate कर दी हैं, यह देखें, और I think these are looking amazing, इन में से हमें एक select कर लेते हैं, for example, यह वाला जो है, मुझे बहुत अच्छा लगा हम इसको यहां से download कर लेते हैं, ठीक है, image हमारी यहां पर download होगी, और अगर हम size देखें तो यह इसने कुछ है सिबता है, कि इसको पहले अप scale करेंगे, free वाले artwork को generate करके, तो यहां पर थोड़े column हम 3-4 कर लेते हैं, ताकि आपको idea हो कि कौन सा artwork आपने generate की हैं, सामने आपके आजाएंगे, वहना इतनी तर बड़े columns हैं, उससा ही तरीके से देखनी रहा था, पूरा screen के उपर scroll करना पड़ता, ने जी, अब हम इसको करते हैं, अप scale, सबसे पहले हम देखते हैं, अपना artwork, यह राजी, और हमारे पास यह image है, लेकिन अगर zoom करना तो यह pixel फट रहे हैं, ठीक है, और इसी को हमने fix करना है, अपने Adobe Stock के scale के लिहां से, यह dimensions के लिहां से, फ्री टूल है, link description म If you guys want to earn money through Adobe Stock, then do subscribe my channel, और पूरी playlist मजूद है, और मजीद आना माली videos के लिए, आप notification के bell भी on कर सकते हैं, अप scale के नाम का, यह थोड़ा सा spelling देख लेंगे आप, और इसको आपने यहां से download कर लेना, अपनी Windows के लिए, desktop के लिए यहां पर, download कर लेना, download करके install करेंगे, free है completely, और फिर आपने उसको open कर लेना, open करेंगे तो यह interface सामने आएगा, और इधर से आपने upscale क्लिक करना है, और यहां पर select image करेंगे, और जो image आपने download की है, वो select कर लेंगे, ठीक है, इसको open कर लेते हैं, open करने के बाद यहां पर हमारे पास यह रेखें, option है next, double upscale का, आप currently ज से double करना चाहरे हैं, अगर खुद यूज करना चाहरे हैं, तो आप देखें, यहां पर 16,000 by something जो है आपके सामने, scale हो जाता है, लेकिन वो time भी जाता लेगा, तो इसको हम अंचक करते हैं, 4000 तक लेके जाते हैं, और यहां पर upscale के उपर click कर देते हैं, यह थोड़ा time लेगा ठीक हैं, यह आपके सामने हैं, और time लेने के बाद यह आपका heart work जो है, जो हो generate हो जाएगा, लोग जो है वो Photoshop में भी scale करके दे जा रहे हैं, यह Photoshop में रखके size जो है, इसका बढ़ा देते हैं, और फिर upload करते हैं, लेकिन उसम टाइम जो है pixel हट जाते हैं, images की quality डाउन हो जा है, ठीक है, यहाँ पर click करें, आप देख सकते हैं, इसको अगर हम 150 पर लेके जाएं और इसको zoom करवा हैं, तो यह आपके सामने देखें, थोड़ा सा फर्क दिखा रहा है, 200 पर लेके चलते हैं, ताकि आपको idea यह देखें, हलका sublar है, before में, और after में काफी हद तक यह हमारा crisp result निकाल दिया उसने, ठीक है, और वैसे image उसने निकाल के आपको दे दी, अब हम चलते हैं इसके results देखने के लिए, ठीक है, हम अपनी जाएंगे downloads में, और यह उसने आपके सामने image निकाल दिया, देखें, PNG image निकाल दिया, और इसको आप JPG भी convert कर सकते हूं, आपको बत जाता हूं कैसे, लेकिन अब भी फिलहाल हम हर पास, यह में निकला और यह देखें, इसको zoom करवा कर देखते हैं, and it is quite crisp result, ठीक है, तो यह आपको बड़ा बड़ा स्टूल है, और अब मैं आपको बता देता हूं, JPG कैसे करना है, यही पर settings है, settings में जाके, यह PNG के वज़ा अकाउंट में, जहां लोग इन करना है आपने, और अगर आपने अभी तक अड़ावी स्टॉक का अकाउंट भी बनाया है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मजूद है, जाके अकाउंट बनाएं, और अपना काम स्टार्ट कर दें, जैसे हाज बने आपको गाइड की है, ठी ठीक है, जब artwork हम जनेरेट करते हैं, तो मैं यहां परी बैक्राउंट with rain of hearts, ठीक है, यह हमारा basically command थी, जिसको open कर दें, अब जितना क्रेटिव हो सकते हैं, अपनी commandments में उतना ही creative artwork जनेरेट होगा, ठीक, और बाकी आप अगर Adobe Stock को browse करें, तो आपको बहुत सारी commandments भाही से मिल file submission के काबिल नहीं है इसको बनाना पड़ेगा ठीक है कैसे यह देखें file type photos है category जो है वो आप यहाँ पर select कर सकते है क्या है graphic resources कर लेते हैं या lifestyle कर ले event को हमने basically यह किया है target तो यहाँ पर देखते हैं यह हमारे पास events कहाँ पर है तो इसमें से आपकी जो करना है and people and property are fictional के उपर आपने click कर देना है ठीक है यह यहाँ पर basically आपने बताना है कि यह आपने किसी popular celebrity की तो नहीं बनाई वही ठीक है ना अगर वो बनाई तो उसका फिर model release करना पड़ता है proper हमें यहाँ पर लेकिन fill हाल अपने नहीं की और ना ही करने तो बेतर है तो उसको आप यहाँ पर प्रॉपटी और प्रॉपटी और फिक्शनल के उपर क्लिक कर देना है ठीक है और उसके बाद यहाँ पर आपने title लेक ना है तो यहाँ पर लिखें जी background with rain of hearts या hanging hearts लिख दे वैलेंटाइन का theme भी है तो भी लिख लें ठीक है न और hearts लिख लें ठीक है अब यहाँ पर जी नीचे मारे पास keywords हमने देने हैं we can add up to 49 और यहाँ पर देखें आपके सामने नीचे different relevant automatically वो पिक कर लेता है वो भी add कर लें प्लस अपना भी add कर लें ठीक है और इसके लावा ठीक है तो आप अपने भी add कर सकते हैं और जो नीचे suggestions में हैं वो भी add कर सकते हैं अब देखते हैं आपका जो circle है यह छोटा सा dot जो है वो green हो चुका है और अब आपने कहा करने हैं आप submit one file ठीक है इसको understand कर लें और continue कर लें और यहाँ से submit करवा देना है और यह चले यह reviews पर ठीक है और मैं आपको बताया कि it can take up to eight weeks दो month लगने हैं कम से कम इसको अप्रोव लोग जल्दी पर हो सकती है अगर उनका mood बन जाए या लोग actually कर बहुत massive तदाद में रहे हैं तो आप भी रुके ना बस लगे रहे हैं तो अब question आता है कि अप scale किया क् यहां पर आप देख सकते हैं कि minimum image resolution जो है वो four megapixel है और one thousand twenty four pixel जो है वो four megapixel नहीं है हमें इस image को relevant to four यानि कि up to four megapixel करना पड़ना था तो इस वज़ए से मैंने upscale use किया और यह जरूरी था ठीक है upscale के अंदर और भी options हैं अगर आप batch wise करवाना चाह रहे हैं तो यहां पर दे सो images, dates, images जितनी भी हैं वो सारी उस folder में रखके आप folder select करवाएं setting अपनी jpg select कर लें और यहां पर अपना artwork folder select कर लें और upscale को पर क्लिक करेंगे तो वो आपका जो है पूरा जो folder है वो सारी upscale हो जाएगा I'm using this upscaler and it is amazing tool one of the amazing tool I found on internet और आपको यह बड़ा help करेगा तो यह आप Adobe Stock पर लगा सकते हैं Adobe Stock की तरह और भी बहुत सारी websites हैं जो के आपको allow करती हैं कि same images upload करके आप ऐसे कमा सकते हैं फिर next episode में या किसी और episode में मैं आपको पताऊंगा आपको कौन-कौन सी websites के उपर अपर अपनी AI images sell कर सकते हैं ठीक हैं जितनी high quality आपकी images होंगी जितनी approval हो और बिके हैं तो next episode में हम बात करेंगे किसे किसे आप sales generate कर सकते हैं या topics find कर सकते हैं तो मिलते हैं जी next episode में टेक केर लापीस कर दो